हेलो साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Narendra kumar lectures के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग फिर से देखने वाले हैं कक्षा 10 विषय विज्ञान है, पाठ नंबर 2 है अम्ल क्षार एवं लवण। इसमें का 5-6 वीडियो बनाया जा चुका है। आज हम लोग देखेंगे amlo ka rasayanik gun, जिसमें से 2 हम देख चुके हैं, तीसरा देखने वाले हैं कि अम्ल किससे किससे abhikriya करता है। हम लोग पहले देखे थे कि अम्ल, पहला जो हम लोग देखे हैं उसमें हम लोग देखे हैं कि अम्ल धातु से abhikriya करेगा, क्या बनाएगा। और दूसरा हम लोग दे-, देखे हैं कि धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट से abhikriya करके क्या बनाया था। अब तीसरा हम देखने चल रहे हैं कि amlo ki ksharako ke sath abhikriya, यानी अम्ल जो है वो क्षारक से abhikriya करके क्या बनाता है, यहाँ हम लोग देखने वाले हैं। इसके पहले कि जितने भी टॉपिक पढ़ाए जा चुके हैं, यदि आप देखना चाहते हैं तो आई बटन में लिंक आ रहा है, या फिर वीडियो जब पूरा ख़त्म होगा वहाँ भी आपको लिंक मिलेगा, डायरेक्ट वहाँ जा सकते हैं, ठीक है, एंड स्क्रीन पर। ठीक, तो आज हम लोग आइए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा तीसरा है, amlo ka rasayanik gun में ये तीसरा नंबर है कि amlo ki ksharako ke sath abhikriya। अम्ल क्षार दोनों जब मिलेंगे तब किसका निर्माण होगा, ये हम लोग यहाँ जानने वाले हैं। तो आप एक चीज़ याद रखिए कि अगर अम्ल होगा या फिर क्षार, अम्ल है और क्षार है, दोनों को एक साथ जोड़ा जाएगा तो वो लवण बनेगा। क्या बनेगा? लवण, और प्लस में आपको देने वाला है जल। तो आइए देख लेते हैं क्या कह रहा है। यहाँ अच्छे से कह रहा है कि अम्ल ksharako se abhikriya करके, यानी अम्ल क्षार से abhikriya करके लवण और जल बनाते हैं, ठीक है ना। लवण बनाएगा और जल बनाएगा। दुनिया का कोई भी अम्ल होगा, दुनिया का कोई भी अम्ल होगा, यदि वो क्षार से abhikriya कर रहा है तो पक्का है क्या बनाने वाला है, वो बनाएगा लवण और जल बनाएगा। ये आप याद रखिएगा। ये आपको एक लाइन का क्या दिया गया है, फार्मूला दिया गया है। बोर्ड आपसे पूछेगा क्या होता है जब अम्ल क्षार से abhikriya करता है, तो ये होगा आपका, ये आपका होगा लवण और जल बनेगा, ठीक है ना। ये आपसे पूछा जाएगा और आप डायरेक्ट बता देंगे कि लवण बनेगा और क्या बन जाएगा, लल्ला जल बन जाएगा, ठीक। और इसमें कुछ दिया गया है, उदाहरण के तौर पर दिया गया है। आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि इन भाई साहब का नाम है हाइड्रोक्लोरिक Acid. आप नाम लिख लीजिए, इसका नाम है हाइड्रोक्लोरिक Acid, ठीक है ना, ठीक, एच सी एल है। और इस भाई साहब का नाम है, ये स्ट्रांग Acid है और ये स्ट्रांग बेस है। ये अम्ल है, मतलब प्रबल अम्ल है और ये प्रबल क्षार है।
जब प्रबल, एक चीज़ और याद रखना, जब कभी भी प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार अपक्रिया करेंगे, जब कभी भी प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार अपक्रिया करेंगे तो ये अपक्रिया उदासीनीकरण अपक्रिया होगी। कौन सी अपक्रिया होगी? उदासीनीकरण अपक्रिया होगी, क्योंकि दोनों प्रबल हैं, ये इसके एक दूसरे के प्रभाव को निरस्त कर देंगे, एक दूसरे के प्रभाव को निरस्त कर देंगे और यहाँ हमारा NaCl बनेगा और जल बनेगा। जो आप NaCl यहाँ देख रहे हो ये साधारण नमक है। क्या है? साधारण नमक है, ठीक है ना, जो हम खाते हैं। और इसका पीएच मान जानते हो कितना होता है? इसका पीएच मान सात होता है। पीएच मान सात होने का मतलब ये हो गया कि ये उदासीन है, ठीक है ना, ये उदासीन है। और ये जल जो होता है, जल का भी पीएच मान क्या होता है? सात होता है। जल का भी पीएच मान क्या हो जाता है? सात हो जाता है। तो एक चीज़ याद रखना, स्ट्रांग एसिड स्ट्रांग बेस जब मिलेंगे तो पक्का है वो अपक्रिया कौन सी होगी? उदासीनीकरण अपक्रिया होगी। तो ये हो गया आपका, आपने बहुत अच्छे से देखा कि जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सोडियम हाइड्रो सोडियम हाइड्रोक्साइड दोनों जब अपक्रिया कर रहे हैं तो यहाँ बन रहा है NaCl, ये लवण है। ये क्या है बच्चा? लवण, साल्ट है। आप जब उस पर देखते हो नमक के पैकेट पे, उस पर लिखा रहता है साल्ट। साल्ट का मतलब लवण, वो क्या है? नमक है। क्या है लल्ला? नमक है, ठीक है ना। तो आओ देखो, यहाँ नमक बन गया और प्लस में जल हो गया। यही फार्मूला काम कर रहा है, यही फार्मूला काम कर रहा है। ध्यान से देखो, ये अम्ल है, ये आपका क्षार है और ये आपका बन गया लवण और ये आपका बन गया जल, ठीक है ना। ये जल है बच्चा, ये और ये है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, लिख लेना, ये आपका है हाइ-, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, अम्ल है ये भी, ठीक। तो ये बन गया। आप बहुत अच्छे से जानते हैं इसका पीएच मान कितना हो जाएगा? सात हो जाएगा। इसका भी पीएच मान सात हो जाएगा, क्योंकि ये स्ट्रांग एसिड है, स्ट्रांग बेस है, दोनों मिलेंगे तो उदासीनीकरण अपक्रिया होगी। ऐसे ही नीचे फिर दूसरा देख रहे हैं, ये एक नंबर का उदाहरण, ये दो नंबर का है। H C L hydrochloric acid है, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और ये क्या है आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है। आप इसमें अगर देखो तो यहाँ H हो गया, ये सी एल माइनस हो गया, यहाँ से सोडियम प्लस हो गया, ओ एच माइनस हो गया, तो यहाँ से एन ए सी एल निकल गया, एन ए सी एल एक साथ हो जाएगा, एन ए सी एल एक साथ हो गया, यहाँ से एक एच और यहाँ से एक एच, दो एच हो गया और यहाँ का ऑक्सीजन, तो ये बन गया, ठीक। इस तरह से ऐसे ही इसमें जब आप करने वाले हो तो ये पानी में डालोगे तो ये प्लस होगा, ये माइनस होगा, ये पोटेशियम आपका प्लस होगा, ओ एच जो है वो माइनस हो जाएगा। तो इसमें से कौन एक साथ आना चाहेगा? इसमें से ये दोनों एक साथ आ जाएंगे, क्योंकि माइनस प्लस में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, इसलिए ये दोनों एक साथ आ जाएंगे तो के सी एल बन गया यहाँ, ठीक है ना।
पोटेशियम क्लोराइड बन गया। यहाँ का एक एच, यहाँ का एक एच, दो एच हो गया और यहाँ का एक ऑक्सीजन, ये हो गया आपका जल। यानी ऐसे ही तोड़ तोड़ के किया जाता है, आयनों में तोड़ तोड़ के कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे आयन में तोड़ के आप अपक्रिया करा सकते हैं, आपको बहुत आसान लगेगा। ठीक, तो ये आपका हो गया, ये आपका एसिड है, ये आपका बेस है, ठीक है ना। ये एसिड है, ये बेस है, दोनों अपक्रिया कराए तो ये क्या मिल गया आपको, ये लवण मिल गया, ठीक। और ये आपको जल मिल गया। इसका पीएच मान सात होता है, इसका भी पीएच मान सात होता है। ये बोर्ड में कई बार पूछा जा चुका है कि इसका पीएच मान जल का कितना होता है और साधारण नमक का, तो आप दोनों का क्या लिखने वाले हैं, सात लिखने वाले हैं, ठीक है। तो आपने अभी पढ़ा है तीन नंबर की amlo ke ksharako ke sath abhikriya, तो याद रखना ये फार्मूला आप याद रखना कि अम्ल और क्षार मिलेंगे तो लवण और जल बनेगा। तो आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे हम चार नंबर देखने वाले हैं। स्क्रीनशॉट है। अगला नंबर चार नंबर क्या कह रहा है, चार नंबर कह रहा है कि amlo ki dhatu oxide ke sath abhikriya। धातु oxide यानी कोई धातु होगा, मान लो ये आपका क्या है, धातु है, अगर इसके साथ ऑक्सीजन मिल गया तो वो धातु oxide हो गया। जैसे आपका कोई कॉपर है और इसमें ओ जुड़ गया तो क्या हो गया, कॉपर का oxide हो गया। यानी जिस धातु के साथ ऑक्सीजन मिल जाए वो उसी का क्या हो जाता है, oxide हो जाता है, ठीक है। अगर सल्फाइड देखना है कि जिस धातु के साथ यस जुड़ जाए वो क्या होता है, सल्फाइड होता है। एक चीज़ याद रखना, जिस धातु के साथ ऑक्सीजन जुड़ेगा वो उसी का क्या हो जाएगा, oxide हो जाएगा, ठीक है। तो यही कह रहा है कि amlo के, amlo ki dhatu oxidon ke sath abhikriya, यानी धातु oxide से abhikriya करके अम्ल क्या बनाते हैं, ये आप यहाँ जानने वाले हैं। तो आइए देखते हैं, कह रहा है कि अम्ल धातु oxide से, अम्ल धातु oxide से abhikriya करके लवण और जल बनाते हैं, ठीक है ना। क्या हुआ कि अम्ल धातु oxide ke sath abhikriya करके, यानी अम्ल धातु के साथ, धातु oxide ke sath abhikriya करके क्या बनाएगा, जल और लवण बनाएगा, ठीक है ना। अब देखो कैसे ये लवण और जल कब बना था, जब अम्ल और क्षार मिला था तभी बना था ना। आप याद करो कि लवण और जल कब बना, जब अम्ल और क्षार मिले थे तभी बना है, ठीक है। तो जो धात्विक oxide होती है, जो धात्विक oxide होती है सी ओ, सी, सी यू ओ, ये धातु हो गया, ये इसका oxide है। तो धात्विक oxide क्या होती है, क्षारीय होती है। क्या होती है, कभी भी आप धात्विक oxide लेंगे तो वो क्षारीय होगा, क्षार होगा।
और कभी भी अधात्विक oxide लेंगे तो वो क्या होगा, अम्लीय होगा। तो एक चीज़ आप याद रखना कि धात्विक oxide जब अपक्रिया करेगा अम्ल से, यानी धात्विक oxide क्या होता है, हमेशा क्षार होता है। और अभी आपने पढ़ा है क्षार और अम्ल मिलकर क्या बनाते हैं, लवण और जल बनाते हैं। तो ये वही अपक्रिया है। आप यहाँ धातु oxide का मतलब हो गया क्षार, क्योंकि धातु oxide क्या होता है, क्षार होता है। और अधात्विक, अधातु oxide यानी कोई धात, अधातु है नाइट्रोजन, और फिर उसके बाद मान लो कोई कार्बन है, ये हो गया कार्बन, ये कार्बन है, ये क्या है, आ, मतलब ये दोनों अधातु हैं, यानी कार्बन का oxide है, तो ये क्या होगा, ये आपका हो जाएगा अम्लीय हो जाएगा। जैसे एस ओ टू हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड, ये अधात्विक oxide है तो ये अम्लीय है, यानी अधात्विक oxide अम्लीय होता है, धात्विक oxide क्या होता है, क्षारीय होता है। ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये आप जान चुके हैं। तो देखो ये अम्ल हो गया और ये क्षार हो गया। इसके पहले तीन नंबर वाला याद करो, अम्ल क्षार मिलकर क्या बनाते थे, लवण और जल बनाते थे। तो इसका मतलब ये भी अपक्रिया वही हो गया, अम्ल और क्षार का, तो लवण और जल बनेगा। धात्विक oxide का मतलब हो गया क्षार, धात्विक oxide का मतलब हो गया क्षार। तो ये हो गया। तो आप याद रखिएगा कि अम्ल और धात्विक oxide मिलकर क्या बनाएंगे, लवण और जल बनाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। यहाँ देखो अम्ल में आपने क्या लिखा, टू एच सी एल। आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि एच प्लस और सी एल माइनस। यहाँ आप जानते हैं कॉपर का oxide है, ये प्लस और ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो पक्का है यहाँ माइनस और प्लस दोनों एक साथ आएंगे ये वाले, ठीक है ना। तो सी यू सी एल टू हो गया, ठीक है ना। यहाँ से दो, दो क्लोरीन है और यहाँ से आपका दो हाइड्रोजन बच गया और एक क्या बच गया आपका ऑक्सीजन, तो ये हो गया जल। इसका नाम है, लिखो जल्दी से, इसका नाम लिखो हाइड्रोजन क्लोराइड, इसका नाम है हाइड्रोजन क्लोराइड। इसका नाम है कॉपर oxide, इसका नाम लिखो कॉपर oxide. इसका नाम लिखो कॉपर क्लोराइड, कॉपर क्लोराइड, ठीक है ना। और इसका नाम होता है जल, ठीक है। ये हो गया आपका जल। आगे देखो ये आपका हो जाएगा प्लस, ये यहाँ से यहाँ तक ये हो जाएगा माइनस, ये आपका हो जाएगा माइनस और एन टू ओ है, N O, N A two होगा, आ, ये हो गया आपका माइनस। और यहाँ से कौन चला आएगा, यहाँ सी ओ, थ्री, ये गड़बड़ हो गया है, यहाँ आपका गड़बड़ हो गया है, ये मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, ये हो गया है गड़बड़, ठीक है ना। ये अधात्विक हो गया है, इसीलिए दिक्कत है, ये भी अधातु है, ये भी अधातु है, ठीक है ना। तो अधात्विक जो होता है, अधात्विक जो होता है बच्चा, वो अम्लीय होता है, तो अम्ल अम्ल से कहाँ करेगा, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ किसी और को, चलो यहाँ हम लिख देते हैं एन ए टू ओ, ठीक है ना, ये हो गया एन ए टू ओ हो गया। तो यहाँ अब आप जानते हो क्या हो जाएगा, यहाँ आपका हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो यहाँ से टू एन ए हो गया, टू एन ए हो गया, और फिर उसके बाद टू एन ए हो गया, ठीक है, और यहाँ से हमारा दो एच एच और यहाँ से टू ओ, यहाँ से एच टू ओ, अब फिर उसके बाद एन ओ थ्री है, तो ये हमारा इसके साथ जाएगा, तो N two N A N O three होना चाहिए, क्या होना चाहिए, एन ओ थ्री हो जाना चाहिए, यहाँ हो जाएगा एन ओ थ्री, ठीक है ना। तो यहाँ आपका क्या आ जाएगा, यहाँ आपका आ जाएगा, देखो कैस कौन किसके साथ चला गया, ये इसके साथ चला गया है, ठीक है, और ये दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, ये बन गया आपका जल, ये हो गया जल, ठीक है ना। तो ये जल हो गया। यहाँ से आप देखिए, ये आपका अम्ल है, ये आपका सोडियम का oxide है, ठीक है ना, और ये आपका बन गया सोडियम नाइट्रेट, इसका नाम है सोडियम नाइट्रेट, ये हो गया जल और ये हो गया नाइट्रिक अम्ल, ठीक। तो ये इस तरह से अपक्रिया कर लिया है। देखो ये भी आपका क्या है, लवण है, और ये आपका क्या हो गया, जल हो गया, ठीक है ना, एकदम सही है। पहले जो यहाँ लिखा था वो थोड़ा मिस्टेक था, मैंने सही कर दिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये एकदम एग्जैक्ट है, ठीक है ना। अब क्या है, एकदम एग्जैक्ट है। ये आपका नाइट्रिक अम्ल हो गया, सोडियम का oxide हो गया, और यहाँ आपका सोडियम नाइट्रेट हो गया, और ये आपका क्या हो गया, जल हो गया। इन सब का नाम आप लिख लें, ठीक है। मैं लिखूंगा तो थोड़ा समय लगेगा, इसलिए आप, मैंने बता दिया है, आप लिख लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये एकदम सही है, आप लोग इसे नोट करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर उसके बाद अगला पाँच नंबर देखा जाएगा। ओके, स्क्रीनशॉट। अगला हमारा है पाँच नंबर। पाँच नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है amlo ki dhatu सल्फाइड ke sath abhikriya, यानी अम्ल होगा और कोई भी धातु सल्फाइड होगा उसके साथ अपक्रिया करेगा तब क्या बनाएगा, ये इसमें हम देखते हैं। और ये हमारा लास्ट है पाँच नंबर, ठीक है ना। ये क्या कह रहा है कि amlo ki dhatu सल्फाइड ke sath abhikriya, अम्लों के धातु सल्फाइड के साथ अपक्रिया, अम्ल धातु से आप धातु सल्फाइड से अपक्रिया करके क्या बनाएंगे, ये आप देखिए। यहाँ, यहाँ आपका अम्ल धातु सल्फाइड, अम्ल धातु सल्फाइड से अपक्रिया करके, अम्ल धातु oxide नहीं है, धातु सल्फाइड है, ठीक है ना, धातु सल्फाइड, अम्ल धातु सल्फाइड, धातु सल्फाइड, अम्ल धातु सल्फाइड के साथ अपक्रिया करके, अम्ल धातु सल्फाइड के साथ अपक्रिया करके लवण तथा हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनाते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनाते हैं। यहाँ क्या है, amlo ki dhatu सल्फाइड के साथ अपक्रिया, तो अम्ल धातु सल्फाइड जिसके भी साथ एस जुड़ जाए वो धातु सल्फाइड होगा, यानी अधातु धातु दोनों हो सकता है। जैसे आपने क्या किया है, जैसे आपने लिया है आ C U, C U copper धातु है ना, इसके साथ एस जोड़ दिया धातु सल्फाइड हो गया। और ऐसे सी ए कैल्शियम ये सल्फाइड हो जाएगा, एस जोड़ देंगे, यानी जिसके भी साथ आप एस जोड़ेंगे वो सल्फाइड होगा, और जिसके साथ आप ओ जोड़ेंगे सी यू ओ वो क्या होगा, oxide होगा। अगर किसी धातु के साथ ओ जुड़ता है तो वो उसी का oxide हो गया, किसी धातु के साथ एस जुड़ता है तो वो उसी धातु का क्या हो गया, सल्फाइड हो गया। एस जुड़ेगा तो सल्फाइड, चाहे अधातु के साथ जुड़ जाए चाहे धातु के साथ। अगर आपका ओ जुड़ रहा है तो oxide, चाहे वो धातु का हो चाहे अधातु का हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो आपने ये जान लिया कि सल्फाइड क्या होगा, oxide क्या होगा। ओ जुड़ेगा oxide, एस जुड़ेगा सल्फाइड, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपने देखा अम्ल धातु सल्फाइड के साथ अपक्रिया करके लवण तथा हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनाते हैं। तो बहुत अच्छी बात है, अम्ल और धातु सल्फाइड, ठीक है ना, लवण बनेगा और हाइड्रोजन सल्फाइड बनेगा, ये आपका मेन फार्मूला है। कहीं दुनिया का कोई भी अम्ल होगा और धातु सल्फाइड होगा, उससे क्या बनने वाला है, लवण और हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनने वाला है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी पे आधारित हम एक देख लेते हैं। ये आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है, ये क्या है, सल्फ्यूरिक अम्ल है बच्चा, और ये आपका आयरन सल आयरन सल्फाइड है, लोहे का सल्फाइड है। फिर यहाँ आपका आयरन सल्फेट बन जाएगा और यहाँ आपका बन जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड। देखो ये हाइड्रोजन है और इसी के साथ ये जुड़ गया तो उसी का सल्फाइड हो गया हाइड्रोजन सल्फाइड। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं ये प्लस होगा और ये माइनस होगा, ये भी जानते हैं ये प्लस होगा ये माइनस होगा, तो ये प्लस और ये, ये माइनस और ये प्लस दोनों एक साथ आ जाएंगे तो ये हो जाएगा F E S O four. तो ये आपका लवण हो गया आयरन सल्फेट, नाम लिख लो iron sulphate, iron sulphate, iron sulphate. और हाइड्रोजन सल, हाइड्रोजन, ये सल्फ्यूरिक अम्ल है, हाइड्रोजन सल्फेट। ये आपका आयरन सल्फाइड है, आयरन सल्फाइड है, ये आपका हाइड्रोजन सल्फाइड है, नाम लिखा है।
तो ये इस तरह से यहाँ आपका एक लवण बन गया और फिर उसके बाद यहाँ का क्या बन चुका है, यहाँ आपका बन चुका है हाइड्रोजन सल्फाइड। यहाँ ऐसे ही ये प्लस होगा, ये माइनस होगा, ऐसे ही ये कॉपर प्लस होगा और ये माइनस होगा, तो पक्का है ये दोनों एक साथ आ जाएंगे, ये प्लस ये माइनस, तो सी यू सी एल टू यहाँ दो क्लोरीन है तो ये आपका लवण बन जाएगा और यहाँ से दो हाइड्रोजन और एक एस, तो ये आपका बन गया हाइड्रोजन सल्फाइड बन गया, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो चुका है, इस तरह से आपने रिएक्शन भी देख लिया है और ये भी देख लिया है कि amlo ki dhatu सल्फाइड के साथ अपक्रिया होके क्या बनता है। तो अम्ल धातु सल्फाइड के साथ अपक्रिया करके लवण तथा हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनाते हैं। अम्ल प्लस धातु सल्फाइड, ये लवण और हाइड्रोजन गैस, ये मतलब हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बनेगा। ये आपका फार्मूला है। यहाँ इसका दो एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है, कैसे जाके जुड़ता है, कैसे मिलता है, ये आपको बता दिया गया है, ठीक। तो आप अगर आपको वीडियो मतलब ये टॉपिक समझ में नहीं आया है तो आप रिपीट करके देख लीजिए एक बार और, पक्का है आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं चाहूँगा कि यहीं तक रखा जाए। Amlo ke rasayanik gun खत्म होते हैं, कल से हम लोग देखेंगे ksharako ke rasayanik gun। क्षार के रासायनिक गुण क्या होते हैं ये हम कल से देखेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनके पास भी ये वीडियो पहुंच चुक पहुंचे, ठीक है, पहुंच सके। तो मैं चाहूँगा आज यहीं तक रखा जाए, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।